नमस्कार, आप देख रहे हैं live India har pal. मैं हूं आपके साथ रेखा मिश्रा और बात करेंगे इस वक्त की सबसे बड़ी खबर की जो पटना से आ रही है। दरअसल पटना में सीएम आवास के बाहर स्कूली छात्राओं का प्रदर्शन जो है वो जारी है। बड़ी संख्या में स्कूली छात्रा जो है वो सीएम आवास के बाहर प्रदर्शन करती हुई नजर आ रही है। अपनी कई मांगों को लेकर छात्राओं की ओर से प्रदर्शन किया जा रहा है। ऐसे में इन छात्राओं का इस पूरे प्रदर्शन को लेकर क्या कुछ कहना है, यही हम जानने की कोशिश करेंगे। हम सीधे लिए चलेंगे आपको सीएम आवास के बाहर, जहां इस वक्त हमारे सहयोगी संजय मौजूद है और उन्हीं से जानने की कोशिश करेंगे कि आखिर ये पूरा मामला है क्या। संजय, छात्राओं का प्रदर्शन जारी है, पूरा मामला क्या है संजय?
बिल्कुल रेखा, जिस तरीके से छात्राएं लगातार पटना की सड़कों पर हंगामा कर रही थी, प्रदर्शन कर रही थी और जेडी वुमेन्स कॉलेज के बाहर जो है छात्रा सड़क पर ही बैठ गई अपनी मांगों को लेकर। सीधे तौर पर इसकी मांग जो है रेखा, वो कहीं ना कहीं जो +2 की जो पढ़ाई कर रही है इंटर की, उस कॉलेज में ही पढ़ाई हो रही है और ये लोग पूरी तरीके से एडमिशन लेकर अपनी पढ़ाई शुरू कर चुकी है। 11th तक की पढ़ाई लोगों की पूरी हो गई है, अब ये लोग 12th में है। लेकिन अचानक कैबिनेट की जो बैठक हुई है अभी हाल के दिनों में, उसमें शिक्षा विभाग के जो कैबिनेट में प्रस्ताव आया है उसमें अब ये कहा गया है कि +2 की पढ़ाई कॉलेज में नहीं होकर स्कूल में की जाएगी। तो ऐसे में जो छात्राएं हैं उससे हम सीधा आप लोगों को रूबरू कराते हैं और सीधा बात कराते हैं। जो जेडी वुमेन्स की छात्राएं हैं सीधा बात करेंगे। क्या मांग है, क्यों सड़क पर आज आप लोगों को आना पड़ा, क्या वजह रही?
सर देखिए, हम लोग का एक ही मांग है, उससे ज्यादा हम लोग कुछ नहीं मांग रहे। सर देखिए, ये बिहार का जो शिक्षा है ये हम सब अच्छे से जानते हैं कि कितना आगे जा रहा है, चाहे के के पाठक आ जाए या सुनील कुमार आ जाए, कोई भी आ जाए, हम सब जानते हैं कि कितना आगे जा रहा है। हमारा एक ही कहना है सर, जब हम लोगों ने OFSS के पोर्टल पे फॉर्म भरा था कॉलेज को चुनने के लिए या फिर स्कूल को चुनने के लिए, तो मेरिट के हिसाब से गवर्नमेंट ने हमें ये कॉलेज चुन के दिया है। गवर्नमेंट ने ये कॉलेज हमें चुन के दिया, हम खुद से नहीं आए हैं। हमने फॉर्म भरा, गवर्नमेंट ने चूज किया, हमें दिया। हमने यहाँ एक साल पढ़ाई की, ठीक है, हमने हर मंथ एग्जाम दिया, फाइनल एग्जाम हो चुका है हमारा 11th का, रजिस्ट्रेशन हो चुका है हमारा 11th का। अब सडनली हमारे फोन
फर्स्ट हम लोग का एग्जाम होने वाला है।
पे मैसेज ये आता है कि अब आप लोगों को दूसरे स्कूल में जाके 12th के लिए एडमिशन लेना होगा। तो सर क्या ये सही है? क्या ये सही है? आप ही बताइए सर। देखिए, हम लोग एक बात बता रहे हैं सर, वैसे भी हम लोगों ने पहले तो रिजल्ट एग्जाम फरवरी में लिए, रिजल्ट लास्ट मार्च में आया, फिर फॉर्म भरे, 2-3 महीना कॉलेज देने में लगा दिए, फिर 1.5 महीना छुट्टी में लगा दिए, पढ़ाई स्टार्ट हुआ लेट से। अब अगर अभी हम लोग फिर से फॉर्म भरते हैं, फिर हम लोग को स्कूल देगा, फिर स्कूल देगा सर, फिर से 1.5 महीना 2 महीना हम लोग इसी सब में लगाएंगे तो पढ़ेंगे कब? हमारा फेब में फिर से एग्जाम है, फाइनल एग्जाम होगा हमारा 12th का, कब पढ़ेंगे हम लोग?
ये के पाठक,
से भी आती है, बहुत सारी लड़कियां कॉलेज में हॉस्टल भी लेके रखी है, जो वहाँ हॉस्टल में पढ़ाई करी है रह के, तो वो सब अगर ये चेंज हो जाएगा हमारा स्कूल तो वो सब कहाँ जाएंगे फिर?
सर, ये के पाठक का एक रूल है कि 75% अटेंडेंस चाहिए। उनके 75% अटेंडेंस के चक्कर में हम लोग हर रोज कॉलेज आ रहे हैं, हर स्टूडेंट हर रोज कॉलेज आता है, हर रोज कोचिंग मतलब स्कूल जाता है। इसके चक्कर में ना हमारा कोई ट्यूशन हो रहा है, ना हमारा कोई कोचिंग हो रहा है। बहुत सारे स्टूडेंट हैं जिनको जेईई का तैयारी करना है, नीट का तैयारी करना है, वो क्या पढ़ेंगे? ये 75% में क्या पढ़ेंगे?
देखिए, ये आक्रोश, ये गुस्सा रेखा कहीं ना कहीं जो है छात्राओं का है और सीधे तौर पर ये आरोप कहीं ना कहीं कॉलेज प्रशासन, शिक्षा विभाग और बिहार के मुख्यमंत्री nitish kumar के पर लगा रही हैं। सीधे तौर पर अभी मुख्यमंत्री आवास
करिए और सभी की प्रतिक्रिया लीजिए इस पूरे मामले पर। और भी छात्राएं हैं जो कहना चाहती हैं।
जी बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, और भी छात्राएं हैं कुछ कहना चाह रही हैं। अभी मुख्यमंत्री आवास के बाहर आप गई थी, क्या कुछ वहां पर हुआ मुख्यमंत्री आवास के बाहर?
हम लोग वहाँ पे गए तो हमें कहा गया कि आप लोग अंदर नहीं जा सकते, अगर आप गए ज्यादा आप लोग कुछ बोलेंगे तो हम लोग पे एफआईआर कर दिया जाएगा। ऐसा हमें धमकी, नाम लिख के हमारा एफआईआर कर दिया जाएगा, ये हम लोग को वहाँ पे धमकी मिली है।
वीडियो बना के नाम हम लोग को धमकी मिला है कि तुम लोग अगर
क्या मुख्यमंत्री आवास के बाहर कोई बड़े अधिकारी आकर बात किया आप लोगों से?
नहीं, कोई नहीं आया, कोई नहीं आया। वहाँ पे जो भी सिक्योरिटी गार्ड था या कोई भी पुलिस का जो भी था, कोई नहीं आया।
विभाग से कोई आया कि नहीं? शिक्षा विभाग।
हम लोग उल्टा बोला जाता है कि तुम लोग पे एफआईआर होगा, ये होगा, वो होगा।
वीडियो करके ये लोग पे ऐसा बोला गया हम लोग को, इसके गार्जियन को एफआईआर करवाए।
और वहाँ पे जेंट्स पुलिस है, वो लोग हम लोग को जहाँ तहाँ टच करते हैं, ये कौन सा रूल है?
तो
जेंट्स पुलिस कैसे हम लोग को टच कर सकते हैं?
चलो इधर
वहाँ पे नहीं थी। और हम लोग को धमकी मिलता है कि एफआईआर किया जाएगा, पेरेंट्स को बुलाया जाएगा, वीडियो बन के तुम लोग का भेजा जाएगा। ये क्या ये रूल है ये लोग का?
हमारे नहीं ले रहे, हर एक्शन नहीं लिया जा रहा है वो लोग के थ्रू, बस हम लोग को परेशान किया जा रहा है, इधर से उधर घुमा रहे हैं और काम नहीं कर रहे। हमारे के साथ ऐसा क्यों हो रहा है?
हमारे
क्यों हम लोग सीधा चाहते हैं सर, हम लोग चाहते हैं सीधा 24, 26, 24, 26 वाले के साथ ऐसा कीजिए, लेकिन सर जब हम लोग एक साल पढ़ चुके हैं, सारा कुछ हो चुका है,
मांगना, हमारा बस एक ही मांगना है कि बस हमें ये सेशन को चलने दीजिए, उसके बाद हमें कुछ नहीं चाहिए, बस ये जो करना हम लोग को बस इतना ही कहना है।
देखिए रेखा, ये आक्रोश, ये गुस्सा छात्रों का सीधे तौर पर आरोप जो है वो बिहार के मुख्यमंत्री nitish kumar पर। ये बच्चियों का क्या गुनाह है? क्योंकि कैबिनेट में भले ये चीज पास तो जरूर हो गया, लेकिन ये कैबिनेट में पास होने के बाद ये सेशन पूरी तरीके से कंप्लीट होना चाहिए था, जबकि छात्राओं की जो भविष्य है वो अंधकार में होगी, क्योंकि ये सेशन कंप्लीट होने वाला और अगले साल इन लोगों की परीक्षा है इंटर की। तो ऐसे में कहीं ना कहीं रेखा, जिस तरीके से सवाल आए दिन शिक्षा विभाग पे उठते हैं, आए दिन पेपर लीक का मामला हो या शिक्षा विभाग के के पाठक की वजह से सुर्खियों में हो, एक बार फिर से जो है शिक्षा विभाग सुर्खियों में आ चुका है। जब कैबिनेट का विस्तार हुआ, नए मंत्रिमंडल का गठन हुआ और अब विभागों की वजह से जो है कैबिनेट की जो बैठक हुई उसमें कई प्रस्ताव लाए गए हैं। उसमें से एक प्रस्ताव ये भी है कि अब 12th की पढ़ाई जो है वो कॉलेज में नहीं होगी, लेकिन जो पहले से छात्राएं पढ़ाई लिखाई कर रही हैं उस कॉलेज में, उनका एडमिशन हो चुका है। एडमिशन में करीबन 4 से 5 हजार रुपए खर्च हो चुके हैं। फिर उसके बाद कहीं ना कहीं जो है अब जो है उनके परीक्षा होने वाले हैं, उससे पहले ये फरमान आना कहीं ना कहीं उनके जो भविष्य है वो अंधकार में हो सकते हैं, जिसके वजह से आज छात्राओं का गुस्सा फूट पड़ा है और सड़कों पर आकर मुख्यमंत्री
संजय, चूंकि सरकारें आती है और सरकारें जाती है, जो भी सरकार आती है अपने हिसाब से जो है वो फैसले लेती है और उस फैसलों पर वो अमल भी करती है, लेकिन जो पुरानी प्रक्रियाएं चली आ रही होती है अगर उसमें किसी तरीके का बदलाव किया जाता है तो कोई भी सरकार हो भले वो अपने फैसले ले लेती है, लेकिन ना तो छात्राओं के भविष्य के बारे में सोचा जाता है ना युवाओं के बारे में सोचा जाता है। बस कैबिनेट से उस पर मुहर लगा दी जाती है और पास कर दिया जाता है और उसी का नतीजा है कि आज छात्राएं सड़कों पर उतर कर हंगामा कर रही हैं।
बिल्कुल बिल्कुल सड़कों पर आकर हंगामा करना पड़ा है, सीएम हाउस के घेराव करना पड़ा है। मुख्यमंत्री आवास के बाहर काफी देर तक ये लोग छात्राएं और रही। और कुछ जान लेते हैं इन लोगों से, कितने देर वहां इंतजार करने के बाद भी कोई बड़े अधिकारी आकर बातचीत क्यों नहीं?
आधा घंटा से ज्यादा हम लोग वहाँ रुके हैं और फिर हम लोग को बोला गया है कि ये तुम लोगों का कोई जगह नहीं है यहाँ पे, मतलब ये नारेबाजी करने का या फिर कुछ भी आंदोलन करने का ये जगह नहीं है। अगर तुम लोग ऐसा करते हो तो तुम लोगों का वीडियो बनाया जाएगा, तुम लोगों का नाम लिख के तुम लोगों पे केस किया जाएगा, तुम्हारे गार्जियन पे एफआईआर किया जाएगा, ये हम लोग को धमकी दिया गया है, तुम लोगों को जेल में बंद कर दिया जाएगा।
हक नहीं है, हम लोग का हक नहीं है लड़ने का, हम लोग अपने हक के लिए
सरकार से कुछ मांग नहीं रहे, बस इतना मांग रहे कि इस सेशन को कंप्लीट होने दो, और कुछ नहीं चाहिए हमें। वो सब कुछ बदल रहे हैं, वो हर चीज बदल रहे हैं, सरकार जो फैसला ले ले वो सही है।
नहीं माना जा रहा
और हम कुछ
किसकी ओर से ये बातें कही गई जो कहने पर आप लोगों को धमकियां मिली, आंदोलन करने पर जेल भेज दिया जाएगा, ये किसने कहा?
वहाँ पे जेंट्स पुलिस थे, उन्होंने कहा एफआईआर कर दिया जाएगा तुम लोग, वो लोग हम लोग को धक्का दे रहे थे, वहाँ पे एक भी लेडीज पुलिस नहीं थी, वो लोग हम लोग को धक्का दे के हटा रहे थे वहाँ से।
वहाँ पे चलो तुम लोग यहाँ से निकलो, यहाँ से जाओ, आगे बढ़ो, ये करो। ये जेंट्स पुलिस का बिहेवियर एक लड़की के साथ कि ये ऐसे चलो यहाँ से आगे बढ़ो, ऐसे कोई ये नहीं, मतलब लेडीज पुलिस करती है तो हम लोग समझते हैं, लेकिन वो क्यों कर रहे हैं वो?
क्यों धक्का दिया गया था वहाँ पे?
बिल्कुल देखिए रेखा, इस वक्त जो नजारा है वो सीएम हाउस के,
कम नजर आ रही है। ऐसे में ये जो छात्राएं इतनी बड़ी संख्या में सीएम आवास पर धरना देने पहुंची थी, आंदोलन देने पहुंची थी, इसका नेतृत्व कौन कर रहा था, कौन था जो इन्हें लेकर गया था, ये भी जानने की कोशिश करिए।
बिल्कुल आप लोग इतनी संख्या में थी, अचानक कम क्यों हो गई?
बाकी की छात्राएं हाई कोर्ट गई है, बाकी की छात्राएं हाई कोर्ट भी गई है। पहले हम लोग सीएम आवास अपने मर्जी से गए, सीएम आवास से हम लोगों को बोला गया कि यहाँ कुछ नहीं, आप लोग हाई कोर्ट जाइए, वहाँ आपका फैसला होगा। बाकी की जो छात्राएं थी वो लोग हाई कोर्ट गई हुई है।
मुझे बताइए कि जब यहाँ फैसला नहीं हो रहा तो वहाँ क्या फैसला होगा हमारा?
कोई मतलब नहीं है वहाँ जाने का, फिर भी लेके जाया गया हम लोग को।
हम लोगों को बस यहाँ से वहाँ, वहाँ से यहाँ बहलाया जा रहा है।
घूमने से क्या होगा इससे?
हम लोगों को क्या, देखिए इतनी गर्मी में हम लोग भी, हमारे भी परिवार है, हमारा भी फैमिली है, हम लोग भी लड़की, हमारा भी इज्जत है कि रोड पे हम लोग ऐसे घूमते नहीं रहेंगे। लेकिन हम लोग अपने हक के लिए लड़ रहे हैं, तो हम लोगों को जस्टिस दिलाइए ना, कुछ मांग तो नहीं रहे, बस इतना मांग रहे हैं कि स्टेशन तक पढ़ने दीजिए, और तो कुछ नहीं मांग रहे।
जो भी आपको रूल पास करना है आपको कर दीजिए। अभी हम लोग का कितना प्रॉब्लम हो रहा है कोई समझ नहीं रहा है।
एडमिशन के लिए 4500 रुपए दिया, उसके बाद रजिस्ट्रेशन में 1500 1700 जिसका जितना लगा उसने वो दिया। सबके पेरेंट्स अमीर नहीं होते। अगर ऐसा होता ना, हम सीबीएसई में जाके पढ़ते, बिहार बोर्ड में हम भी नहीं आते। नहीं तो पता है बिहार बोर्ड का शिक्षा कितना आगे जा रहा है।
और तो क्या,
हम लोग भी पढ़ते।
ये देखिए, ये गुस्सा, ये आक्रोश रेखा, कहीं ना कहीं इनकी मांगे जायज है और जिस तरीके से ये मांगे उठा रही है, कहीं ना कहीं इसको लेकर आवाजें तो मुख्यमंत्री आवाज तक पहुंच गई है, लेकिन मुख्यमंत्री साहब कब अपनी आंखें और काने खोल कर इन छात्राओं के भविष्य की चिंता जरूर करेंगे, क्योंकि मुख्यमंत्री बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ का नारा मुख्यमंत्री जरूर कहते हैं कि बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ का नारा।
मुख्यमंत्री जी ने कुछ और भी बोला था, आप लोगों को याद होगा शायद, कुछ और भी बोला था मुख्यमंत्री जी ने,
जाने
कुछ और भी बोला था ना,
क्या कहा था, मेरी दर्शक सुनना चाहते हैं,
कुछ दिन पहले कुछ और भी कहा था उन्होंने।
क्या कहा था? वो गुस्सा, वो आक्रोश बताएं, क्या कहा था, किस तरीके से?
देखिए सरकार कहती है बेटी पढ़ाओ बेटी को आगे बढ़ाओ, ये तो बेटी को बढ़ाना तो ये सब करने से बेटी बढ़ेगी। आप खुद सोचिए, ऐसे कभी भी कुछ भी सरकार कर रही है
nitish kumar चाहते हैं कि लड़कियां पढ़ेंगी ना तो मतलब बहुत ज्यादा सही रहेगा, लड़कियां पढ़ेंगी तो उनके पास ज्यादा ये रहेगा, लड़कियां पढ़ेंगी ना तो यहाँ पे वो क्या बोलते हैं मतलब
तो हम लोग
पॉपुलेशन, हाँ पॉपुलेशन को लेकर उन्होंने बोला था कि लड़कियां अगर शिक्षित रहेंगी हाँ तो जनसंख्या भी नहीं बढ़ेगी।
जनसंख्या नियंत्रण, जनसंख्या
और मतलब जितना रफ लैंग्वेज उन्होंने यूज किया था, क्या वो एक चीफ मिनिस्टर हो के उनको ऐसा बोलना चाहिए, वो भी इतने लोगों के सामने बोलना चाहिए ऐसा उनको?
सदन में उन्होंने कहा।
क्या ये मतलब ये तरीका है उनका ऐसे बोलने का? उन्होंने अपनी बेटी को बहू को पढ़ाया होगा ना, अपनी बेटी को बहू को पढ़ाया होगा ना, क्या उनका हिम्मत हुआ अपने बेटे से जाके पूछे कि कितना नॉलेज है उनको कि पॉपुलेशन नहीं बढ़ने दे रही है, कितना नॉलेज है? अगर यही बात पूछनी है उनको तो जाके लालू जी से पूछे, जाके पूछे लालू जी से कि इतने सारे पॉपुलेशन क्यों बढ़ाया उन्होंने।
पॉपुलेशन नहीं बढ़ता है उनका।
क्या
पूछे अपनी बेटी और बहू से क्या करती है, पॉपुलेशन नहीं बढ़ता है उनका। पूछे उनसे, हमारी क्या गलती है यहाँ पे?
हम लोग
उन्होंने पॉपुलेशन को ध्यान में क्यों नहीं रखा? हम ही लोगों को क्यों, और खास करके लड़कियों को ये क्यों सिखाया जा रहा है कि लड़कियां पढ़ी लिखी रहेंगी तो ये करेंगी वो करेंगी, पॉपुलेशन में सुधार होगा, ये वो क्यों?
लड़की क्यों गलती कराता है? लड़के कुछ नहीं करते, सिर्फ लड़कियां ही करती है। हर चीज में लड़कियां ये होती है। लड़की में पसंद होना है हमको।
लड़की को भी कुछ बोला जाए, लड़की को सिर्फ नहीं बोलना है।
दोनों को बराबर मिलना चाहिए ना।
नहीं, ठीक है ना, उस टाइम हम लोगों ने कुछ नहीं बोला, लेकिन अभी हम लोग कुछ नहीं मांग रहे।
किसी बात है, हमारी बातों को बस दबा दिया जा रहा है।
हम पिछली बातों को वापस से खोलना नहीं चाहते, बस हमारा जो मांग है वो पूरा कर दीजिए, हम चुप हो जाएंगे।
देखिए, इनकी मांग जो है वो पूरी हो जानी चाहिए। बाकी क्या मुख्यमंत्री ने सदन में कहा था वो सबको याद है, ये बच्चियां भी याद रखी है उस बातों को और उसे जिक्र खुलकर नहीं करना चाहती है। जी रेखा।
आक्रोश जो है वो काफ़ी ज़्यादा है संजय, चूंकि इनकी मांगे पूरी नहीं हुई है। पढ़ाई लिखाई की उम्र में अगर ये राजनीति के शिकार होंगी तो जाहिर सी बात है कि इस तरीके से आक्रोश इनके चेहरे से और इनके हाव भाव से भी नजर आएगा और उसी का नज़ारा है जो इस वक्त फिलहाल नज़र आ रहा है। धन्यवाद संजय हमारे साथ जुड़ने के लिए। इस खबर से जुड़ी आगे भी तमाम जानकारी और अपडेट्स जो है वो हम आपसे लेते रहेंगे और साथ ही छात्राओं की समस्याओं को लेकर हम आगे भी खबरें जो है वो प्रकाशित करेंगे। बहरहाल अगर हम बिहार की राजधानी पटना की बात करें तो फिलहाल पटना में छात्राएं जो है वो काफ़ी आक्रोशित नजर आ रही हैं। जिस तरीके से उनका गुस्सा और आक्रोश बिहार के मुख्यमंत्री nitish kumar के खिलाफ निकल रहा है, ये अपने आप में कई सवाल खड़े कर रहा है और इसको लेकर के बिहार सरकार को सतर्क हो जाने की जरूरत भी है। तो मेरे साथ फिलहाल इस खबर में इतना ही। आप देखते रहिए live India har pal. नमस्कार।